देसी मुर्गी पालन खर्च ना के बराबर कमाई 20,000 से 50,000 हर माह। जी हाँ, देसी मुर्गी पालन कर आप भी अपने कमाई का स्रोध बढ़ा सकते हैं। देसी मुर्गी पालन दो तरह से किया जाता है। पहला है बैक्यार्ड मुर्गी पालन। बैक्यार्ड मुर्गी पालन छोटे स्तर पर मांस अथवा अंडे उद्पादन के लिए की जाती है, देसी मुर्गी पालन के लिए. हमें अधिक स्थान की जरूरत नहीं पड़ती है, आप इसे अपने घर के आंगन, खाली जगह, अथवा खेतों में कर सकते हैं. इसके लिए आपको अतिरिक्त समय देने की आवश्यक्ता नहीं पड़ेगी. मुर्गियां खुद से चारा दाना चुन लेती हैं और अपना पेट भरा लेती हैं. इसमें आपको अपने मुर्गियों को किसी भी प्रकार का पोल्ट्री दाना अथवा दवाईयां देने की मुर्गी पालन शुरू कम से कम 20 मुर्गियों से और अधिक से अधिक 50 मुर्गियों से शुरू कर सकते हैं. इससे ज्यादा मुर्गियां यदि आपको पालनी हो तो फार्म बना कर मुर्गियां को रखना होगा. दूसरा तरीका है सेड बना कर मुर्गियों का पालन करना. तब आपको मुर्गियों की संख्या की जानकारी नहीं हो पाएगी. जो खुले में चरने के लिए गई थी और वापस आने पर कितनी मुर्गियां आई और कितनी नहीं आ पाई. इस तरह से आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है. और दूसरे जानवर भी जैसे कुता, बि संख्या में मुर्गियां होने के कारण उनमें बीमारी होने की अधिक संभावना होती है. ऐसे में उन्हें विशेश तोर पर देख रेक, खान पान और समय पर दवाईयां देने की आवश्यक्ता पड़ती है, जिससे मुर्गियों की विकास दर में कोई भी गिरावट ना आ श्रीनिधी, वनराजा, हाजरा मुर्गी, देसी क्रोयलर मुर्गी, सोनाली मुर्गी और आज कल कड़कनाथ मुर्गे का भी पालन लोगों के बीच में तेजी से बढ़ा है. अगर हम देसी सोनाली मुर्गी की बात करें तो यह मुर्गी तीन से चार माह में एक किलोग्राम की हो जाती है। सोनाली मुर्गी मीट एवं अंडा उत्पादन के लिए सबसे उपयुक्त मुर्गी मानी जाती है। सोनाली मुर्गी एक साल में 1200 से साल में 1400 तक अंडे देती है। और वहीं पर देसी क्रोयलर मुर्गी। यह मीट उत्पादन के लिए सबसे उपयुक्त है। क ज़्यादा तर ये नसल लोगों के द्वारा मीट के लिए पाली जाती है। अगला वीडियो एस्पेशली कड़कनात मुर्गी पालन कैसे करें। कड़कनात मुर्गी पालने के क्या फायदे हैं और इसका मार्केट वैल्यू क्यों इतना ज्यादा है। क्यों ये लोगों के बीच में आकर्शन का केंद्र बना हुआ है। तो साथियों तब तक के लिए नमस्कार। जै जवान, जै किसान!